तो आईपीएल के सबसे बड़ा मुकाबलों में से एक यानी कि मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग, जो कि फिर से होने वाला है IPL 2024 में। तो ऐसे में मुंबई इंडियंस का जो स्क्वाड है और चेन्नई सुपर किंग का जो स्क्वाड है वह भी तैयार हो चुका है और प्लेइंग इलेवन भी लगभग लगभग फाइनल हो चुका है। ऐसे में आज हम बात करने वाले हैं कि IPL 2024 में चेन्नई सुपर किंग और मुंबई इंडियंस किसका है सबसे बेस्ट प्लेइंग इलेवन और कौन किस पर पड़ने वाला है भारी IPL 2024 में, यानी कि पूरा डिटेल्स में चर्चा करेंगे इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारा चैनल जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि चेन्नई सुपर किंग से जुड़ी हर एक छोटी बड़ी खबरें हम लाते रहते हैं। तो बात करें मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग के बीच अभी तक कुल 36 मुकाबले खेले जा चुके हैं। जहां दोस्तों जिनमें से बता दें कि 16 मुकाबला जो कि चेन्नई सुपर किंग जीता है और 20 मुकाबला जो कि मुंबई इंडियंस ने जीता है। और हाईएस्ट बात करें स्कोर का तो मुंबई इंडियंस ने बनाया है 219 रन और वही चेन्नई सुपर किंग ने 218 रन बनाया है मुंबई इंडियंस के खिलाफ। जहां दोस्तों यह दोनों टीमें जब भी मैदान पर भिड़ती है बेहद ही कड़ा संघर्ष दिखने को मिलता है, क्योंकि आईपीएल के इतिहास में जो सबसे ज़्यादा बार आईपीएल का ट्रॉफी उठाई है यही दोनों टीम है। मुंबई इंडियंस भी पांच बार चैंपियन रह चुकी है और चेन्नई सुपर किंग भी पांच बार चैंपियन रह चुकी है। लेकिन इस बार कुछ अलग होने वाला है, क्योंकि मुंबई इंडियंस का अब कप्तान बदल चुके हैं। लंबे समय तक कप्तान रहे मुंबई इंडियंस के रोहित शर्मा अब कैप्टनसी नहीं करने वाले हैं। अब नया कैप्टन जो मुंबई इंडियंस का होगा IPL 2024 में वह हार्दिक पांड्या होने वाले हैं। तो ऐसे में हम बात करें सबसे पहले हम मुंबई इंडियंस का क्या होगा प्लेइंग इलेवन IPL 2024 के लिए, तो वह कुछ इस प्रकार से हो सकता है। रोहित शर्मा, ईशान किशन फिर से ओपनिंग करेंगे, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, नेहाल वडेरा, टिम डेविड, हार्दिक पांड्या जो कि कैप्टन रहेंगे, अर्जुन तेंदुलकर, विराट कोहली, जसप्रीत बुमराह और पीयूष चावला। यह हो सकता है मुंबई इंडियंस का प्लेइंग इलेवन। तो वहीं बात करें हम चेन्नई सुपर किंग का प्लेइंग इलेवन तो वह कुछ इस प्रकार से होगा। ऋतुराज गायकवाड़, डैन कनवे जो कि ओपनिंग करेंगे, तो Rachin Ravindra, Ajinkya Rahane, Daryl Mitchell, Shivam Dube, Ravindra Jadeja, M S Dhoni जो कि कैप्टन रहेंगे, दीपक चाहर, तुषार देशपांडे और मथीश पिथराना। तो यह रहने वाला है चेन्नई सुपर किंग का प्लेइंग इलेवन। तो बात करें अब दोनों टीमों में से कौन सी टीम बेहतर है IPL 2024 के लिए, तो हम सबसे पहले हम बता दें कि IPL 2023 के जो चैंपियन टीम है वह चेन्नई सुपर किंग है। लेकिन अब बात करें कुछ नए खिलाड़ी भी आए हैं, ऐसे में दोनों टीम में थोड़ा बहुत बदलाव भी होगा। तो सबसे पहले हम बात करें ओपनिंग में, तो यहाँ पर जो बढ़त मिलती हुई नजर आ रही है चेन्नई सुपर किंग के, क्योंकि ऋतुराज गायकवाड़ और डैनी कॉनवे का जोड़ी कमाल का परफॉर्मेंस किया था IPL 2023 में और अभी इन दोनों का परफॉर्मेंस का बात करें तो बेहतरीन है। रोहित शर्मा नो डाउट बेहद ही बड़े खिलाड़ी है, लेकिन ईशान किशन के कुछ खास अच्छा फॉर्म नहीं है और रोहित शर्मा भी आजकल टी ट्वेंटी मुकाबला उतना नहीं खेलते हैं।
इस वजह से चेन्नई सुपर किंग के ओपनर का पलड़ा भारी दिख रहा है। इसके अलावा तो मिडिल ऑर्डर की बात करते हैं तो दोनों लगभग लगभग बराबर है, जहां सूर्य कुमार यादव जो कि टी ट्वेंटी के नंबर वन बल्लेबाज है, तिलक वर्मा है, निहाल वढेरा है, टिम डेविड है, हार्दिक पांड्या है, तो इनके पास भी ड्रेल मिचेल है, अजिंक्य रहाणे है, रचिन रविंद्रा है, जो कि अपने दम पर मुकाबले जिता सकते हैं। या दोस्तों अजिंक्य रहाणे को हल्के में कोई नहीं लेगा, हम सभी जानते हैं कि IPL 2023 में किस प्रकार का परफॉर्मेंस था अजिंक्य रहाणे के। इसके अलावा बॉलिंग के जब बात होता है तो वहां पर थोड़ा सा बढ़त मुंबई इंडियंस की दिखती है, क्योंकि उनके पास जसप्रीत बुमराह है, कौजिया है, जो कि अपने दम पर मुकाबले जिता सकते हैं। लेकिन जब स्पिनर्स की बात आती है वहां पर फिर से चेन्नई सुपर किंग का पलड़ा भारी लगता है, जहां पर रविंद्र जडेजा है, इसके अलावा बता दें रचिन रविंद्रा है, जो कि अपने दम पर मुकाबले बदल सकते हैं। तो दोनों टीमों का बात की तो बेहद ही मजबूत दिख रही है, लेकिन तब कैप्टनसी की बात आती है तो एम एस धोनी फिर से यहाँ पर भारी पड़ते हैं, क्योंकि फाइनल मुकाबले में IPL 2023 में कप्तान हार्दिक पांड्या को भी हराया था, इसके अलावा भी कई बार हरा चुके हैं। और एम एस धोनी कैप्टनसी की वजह से हमें लगता है कि फिर से चेन्नई सुपर किंग का पलड़ा भारी रहने वाला है मुंबई इंडियंस के खिलाफ IPL 2024 में। और जब भिड़ंत होगी IPL 2024 में मुंबई इंडियंस और चेन्नई सुपर किंग के बीच में, और वह मुकाबला हमें लगता है चेन्नई सुपर किंग जीतेगी। तो आपको क्या लगता है हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए मिलते हैं हम आपको अगले वीडियो में।